Pregnant elephant, white lion. एक बार की बात है, एक घना जंगल था। जंगल में कई सारे जानवर थे। जंगल का राजा शेर बहुत ही सफेद और अद्भुत था। उसका एक बेटा था सिम्बा। सिम्बा भी अपने बाप की तरह ही सफेद और अनोखा था। एक दिन शेर और बाघ के बीच शिकार को लेकर लड़ाई हो रही थी कि उन दोनों की लड़ाई बहुत खतरनाक मोड़ ले लेती है। वो एक दूसरे का पीछा करते हुए लड़ रहे थे। ये सब देख सिम्बा डर जाता है। वो भी अपने पिता का पीछा करते हुए उनके पीछे पीछे चला जा रहा था कि तभी एक मोड़ पर आकर वो रास्ता भटक जाता है और अपने बाप से बिछड़ जाता है। इधर शेर बाघ को मार डालता है और जब वो अपने बेटे की ओर देखता है तो सिम्बा वहां नहीं था। शेर अपने बच्चे के लिए परेशान होता है। वो उसे पुकारते हुए इधर उधर भागने लगता है। सिम्बा, बेटा सिम्बा, कहाँ हो तुम? लेकिन सिम्बा का कुछ पता नहीं चलता। दूसरी ओर सिम्बा जंगल में भटकते भटकते बहुत दूर चला जाता है। वो बहुत थका हुआ था। वो रोते रोते एक पेड़ के नीचे खड़ा होता है कि तभी लकड़बग्घे की नजर सिम्बा पर पड़ती है। वो अपने मन में सोचता है, अरे वाह, सफेद शेर का बच्चा, इसे खाने में तो बड़ा मजा आएगा। यूं सोचकर जैसे ही लकड़बग्घा सिम्बा पर हमला करने के लिए आता है, वहां पर एक हथनी आ जाती है और वो लकड़बग्घे को रोक लेती है और कहती है, रुक जाओ लकड़बग्घे, तुम्हें शर्म नहीं आती एक छोटे से बच्चे का शिकार करते हुए? चले जाओ यहाँ से, नहीं तो अंजाम बुरा होगा। देखो हथनी, तुम मेरे और मेरे शिकार के बीच में मत पड़ो, चली जाओ तुम यहाँ से। अच्छा, तो लातों के भूत बातों से नहीं मानते। ये कहकर हथनी लकड़बग्घे को अपनी सूंड में उठाकर फेंक देती है। लकड़बग्घा वहां से भाग जाता है। हथनी सिम्बा से पूछती है, बेटा कौन हो तुम? तुम्हारे माँ बाप कहाँ हैं? सिम्बा बहुत ही डरा हुआ था। वो रोते रोते कहता है, मेरा नाम सिम्बा है। मेरी माँ मेरे पैदा होते ही मर गई थी और पिताजी को बाघ ने मार डाला। इस दुनिया में मेरा कोई नहीं, मैं अनाथ हूँ। ये कहकर सिम्बा रोने लगता है। हथनी की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो कहती है, बेटा रो मत, आज से मैं तुम्हारी माँ हूँ, मैं तुम्हारी देखभाल करूंगी, मैं तुम्हें कभी कोई कमी नहीं होने दूंगी। ये कहकर हथनी सिम्बा को अपने साथ ले जाती है। यहाँ शेर सिम्बा को ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है और वो रोते हुए अपने मन में सोचता है, सिम्बा मेरे बच्चे कहाँ हो तुम? लगता है शिकार के चक्कर में मैंने तुम्हें खो दिया, मुझे माफ कर दो, तुम्हारी रक्षा नहीं कर पाया मैं।
यूं शेर सिम्बा मर गया समझकर उदास हो जाता है। वहीं दूसरी ओर हथनी सिम्बा का अच्छे से ख्याल रख रही थी। सिम्बा भी हथनी के साथ बहुत खुश था। दिन ऐसे ही गुजर रहे थे। अब हथनी खुद गर्भवती होती है। एक दिन सिम्बा हथनी से कहता है, माँ, सुना है यहीं पास में एक फलों का बागीचा है जिसमें कई सारे फल हैं। मेरे सारे दोस्त वो फल लाकर खा रहे हैं, मुझे भी वो फल चाहिए। तुम मेरे लिए वो फल लाकर दोगी? हथनी सिम्बा की किसी भी बात को ना नहीं कहती थी। ठीक है बेटा, मैं तुम्हारे लिए वो फल ला कर दूंगी, पर तुम गुफा से बाहर मत आना, बाहर जंगली जानवरों का खतरा है। अभी तुम बहुत छोटे हो। मैं यूं गई और यूं आई। ठीक है माँ, मैं गुफा में ही रहूंगा, पर तुम जल्दी आना। यूं हथनी फल लाने बगीचे में जाती है कि रास्ते में सफेद शेर की नजर हथनी पर पड़ती है। सफेद शेर बहुत भूखा था, उसने दो दिन से कुछ नहीं खाया था। हथनी को देखते ही उसकी जान में जान आ जाती है और वो सोचता है, अरे वाह हथनी, चलो आखिरकार मुझे शिकार मिल ही गया। अब मैं आराम से अगले दो दिन इस हथनी को खा सकता हूँ। ये सोचकर शेर हथनी पर हमला करने आगे बढ़ता ही है कि तभी हथनी कहती है, महाराज मुझ पर रहम कीजिए, मैं गर्भवती हूँ। मेरा एक और बच्चा घर पर मेरा इंतजार कर रहा है, वो मेरे बगैर नहीं रह सकता।
क्या तुम गर्भवती हो? और अब तो तुम्हें खाने में और भी मजा आएगा। मैंने पिछले दो दिनों से कुछ नहीं खाया, मुझे बहुत भूख लग रही है।
महाराज, मेरा बच्चा घर पर अकेला है, मैं उसे ये फल देकर जल्दी ही वापस आ जाऊंगी। क्या आप मुझे इतना टाइम दे सकते हैं? शेर जोर से हंसते हुए बोला,
क्या तुम्हें मैं बेवकूफ नजर आता हूँ जो ये बाघ और गाय की कहानी मुझे सुना रही हो?
हथनी शेर को समझाने की बहुत कोशिश करती है, पर वो नहीं मानता। तब हथनी कहती है, महाराज अगर आपको यकीन नहीं होता तो आप मेरे साथ मेरी गुफा के पास चलिए, मैं ये फल अपने बच्चे को दे दूंगी, फिर आप आराम से मुझे खा लेना। शेर हथनी की बात मान लेता है और वो हथनी के साथ हथनी की गुफा के पास जाता है। हथनी फल लेकर गुफा में जाती है। शेर हथनी का बाहर इंतजार कर रहा था। हथनी सिम्बा को फल देती है और रोते हुए कहती है, बेटा सिम्बा, अपना ख्याल रखना, तुम्हें बड़े होकर जंगल पर राज करना है, तुम एक अच्छे राजा बनकर इस जंगल की रक्षा करना। सिम्बा को कुछ समझ नहीं आता कि हथनी क्यों रो रही है और वो क्यों ये सब कह रही है। माँ, क्या हुआ? तुम सारी बात मुझे बताओ ना, क्यों रो रही हो? बाहर खड़ा शेर हथनी का इंतजार कर रहा था और इंतजार करते करते वो थक जाता है और वो जोर से दहाड़ मारते हुए गुफा में आ जाता है।
अरे ओ हथनी, मुझे धोखा देना चाह रही थी क्या?
यूं कहते हुए।